व्यूअर्स, आपने देखा IndiaTV पर एग्जिट पोल, और सबसे भरोसेमंद एग्जिट पोल तो है ही, और सबसे तेज नतीजे एग्जिट पोल के आपने यहीं पर देखे हैं हम सब के साथ। और आंकड़ा देख लीजिए नीचे, अब की बार 400 पार का मोदी का जो नारा था, हमारा एग्जिट पोल कह रहा है ये नारा हवा हवाई बिल्कुल नहीं था, nda वाकई 400 पार जा सकता है। हमारा एग्जिट पोल कह रहा है 371 से 401 पहुंच सकती है nda की टैली, 109 से एक सौ उनतालीस इंडिया गठबंधन, कांग्रेस और बाकी दलों को सब मिलाकर के 28 से 38 बाकी सारे दल इसके अंदर शामिल हैं। अब bjp अपने दम पर 230 से ज्यादा सीटें ला सकती है, मैक्सिमम सीटें कांग्रेस को आ सकती हैं, तो वो चौसठ, बावन से चौसठ ये रेंज है कांग्रेस पार्टी की। एक एक पार्टी का आंकड़ा आपके सामने अब ये भी आपकी स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है। अरे मुमकिन है इस बार कांग्रेस पार्टी को मुख्य विपक्ष का दर्जा मिल जाए, लेकिन सत्ता उसके हाथ से वही कोसों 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 दूर। नरेंद्र मोदी तीसरी बार फुल मेजॉरिटी के साथ ही नहीं बल्कि 14 से ज्यादा, 19 से ज्यादा सीटें लेकर तीसरी बार लगातार भारत के प्रधानमंत्री बन सकते हैं। जिन जिन भी लोगों ने कहा कि यह लहर वाला चुनाव है, दिखता है कि मोदी के काम पर वोट पड़ा है, वो इस एग्जिट पोल के अंदर दिखाई दे रहा है। और इसको जिस भी तरीके से एनालाइज किया आपने देखा हर राज्य के बारे में, महिला वोटरों ने बढ़ चढ़कर वोट किया है नरेंद्र मोदी के लिए। एग्जिट पोल में साफ नजर आ रहा है नरेंद्र मोदी के किए गए काम, चाहे घर दिया हो, किसी को टॉयलेट बना करके दिया हो, राशन बंटवाया हो अस्सी करोड़ जनता के अंदर, नल से जल दिया हो, इस सब का बहुत ज्यादा असर उस लाभार्थी वर्ग का नरेंद्र मोदी को फायदा पहुंचा है। वो एग्जिट पोल साफ साफ इस वक्त दिखा रहा है। सारे राज्यों में, दक्षिण के राज्यों में भारतीय जनता पार्टी खाता ही नहीं खोल रही, अच्छा प्रदर्शन कर रही है। कर्नाटक में जितने नुकसान की उम्मीद bjp कर, को कांग्रेस कर रही थी, bjp को होगा नहीं हुआ है। ऐसे ही महाराष्ट्र में नुकसान हुआ, उसकी भरपाई बंगाल से हो गई, जहां नंबर वन पार्टी टीएमसी को पछाड़कर bjp बन सकती है। ओडिशा में bjp नंबर वन पार्टी बहुत अच्छा प्रदर्शन, दुगनी कर रही है अपनी सीटें, आठ से बढ़ाकर सोलह तक भी bjp जा सकती है। तो जहां जहां भी भाजपा को कुछ कुछ नुकसान हुआ उसकी भरपाई bjp ने ज्यादा की है, इसीलिए आपको bjp का ग्राफ बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। सहयोगियों से जितनी उम्मीद थी शायद उतना साथ bjp को ना मिल रहा हो, लेकिन bjp अपने दम पर जहां लड़ी खूब डट कर लड़ी और ज्यादातर सीटें जीती भारतीय जीतेगी, ऐसा प्रेडिक्शन ये एग्जिट पोल करता हुआ दिखाई दे रहा है। सवाल ये, राहुल गांधी बनाम नरेंद्र मोदी, इस चुनाव में देखिए ये चर्चा हमेशा चलती थी, लेकिन कोई चेहरा नहीं दिया गया विपक्ष की तरफ से, और दे भी दिया गया होता तो क्या उसका कोई असर पड़ता अगर ये मोदी की लहर, और लहर नहीं तो और क्या है? संजीव जी
देखिए, राहुल गांधी बनाम मोदी तो ये चुनाव कभी हुआ नहीं होता तो शायद bjp को बहुत लाभ होता उससे। ऑलरेडी आपके एग्जिट पोल में बहुत लाभ हो रहा है, लेकिन मुझे नहीं लगता विपक्ष की ये तो समझदारी की बात थी, कोई एक चेहरा प्रोजेक्ट नहीं किया गया, क्योंकि मोदी के सामने चेहरा टिकता नहीं। अगर एग्जिट पोल के नंबर सही निकलते हैं चार जून को भी, तो इसमें कोई शक नहीं। जो पहले देवेंद्र ने एक बात कही थी कि एक तो महिला मतदाता बहुत बड़ा फैक्टर होगा इस इलेक्शन में, जिसको शायद हम नहीं समझ पाए, और दूसरा क्लियरली जैसे मुझे अभी भी लगता है कि कोई वेव नहीं थी, तो मैं भी अपनी गलती बहुत विनम्रता से स्वीकार कर लूंगा कि भाई मैं नहीं समझ पाया कि वेव थी, हमें नहीं दिख रही थी। बट uh, मुझे अभी भी लग रहा है ये बहुत हायर साइड पे प्रोजेक्शंस है और मैं चार जून का इंतज़ार करूंगा और उसके बाद ज़्यादा अच्छी तरह से टिप्पणी कर पाऊंगा।
अभी भी 272 इन क्वेश्चन है आपके लिए, bjp की क्लियर मेजॉरिटी।
मेरे हिसाब से nda के साथ मिलके 300 मार्क क्रॉस करना एक चैलेंज है अभी भी इस इलेक्शन में, क्योंकि जितनी बैटल ग्राउंड स्टेट्स हैं, देखिए उसमें किसी पोलस्टर की गलती नहीं है, किसी एनालिस्ट की गलती नहीं है, वो सब फंसी हुई स्टेट्स हैं, महाराष्ट्र, कर्नाटक, बिहार। यहाँ पे अल्टीमेट रिजल्ट क्या निकलता है, जैसे अगर सपोज मैंने 3000 लोगों से बात करी है, भावेश ने एक लाख उनहत्तर हज़ार लोगों से बात की है, है ना, सारे प्रोजेक्शंस उसके बेसिस पे हो रहे हैं सौ सवा सौ करोड़ के देश में। सो अल्टीमेटली जो real proof of the pudding is in eating fourth को मिलेगा। बट अगर ये नंबर सही होते हैं, जैसे मैं दोबारा कह रहा हूं, बहुत ही अच्छी तरह से मुझे ये स्वीकार करना पड़ेगा और बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जिनको मानना पड़ेगा कि उनका असेसमेंट सही नहीं था।
अच्छा शांतनु जी, इसे देखकर तो ये लग रहा है जैसा भी Sanjeev जी कह रहे हैं
Right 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 sir.
जी
कि राहुल गांधी लगातार ये तीसरी बार चुनाव है जो हार रहे हैं।
जी
नरेंद्र मोदी को राहुल गांधी तो बिल्कुल हरा नहीं सकते हैं, देखकर तो समझ में आ रहा है।
देखिए, इस जीत में अगर ये नंबर सही जाते हैं तो ये जीत इसलिए और बड़ी है कि पहली नहीं दूसरी बार के इनकम्बेंट है। विश्व भर में कोई भी राजनयिक, कोई भी राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री तीसरी बार चुनाव लड़ने वाले चुनिंदा लोग हैं। भारत की राजनीति में दूसरे व्यक्ति होंगे जवाहरलाल नेहरू के बाद। दूसरी बात, कोरोना के बाद जो भी चुनाव में गया पूरी दुनिया में, वो चुनाव अमूमन हारा है। तीसरी बात, यूक्रेन युद्ध के बाद जो मंदी आई, जो अनाजों की कमी, उसके बाद ये चुनाव, ये ये फैक्टर को भी आपको कंसिडर करना पड़ेगा। उसके बाद आप चुनाव जीतते हैं, मतलब आपकी एक नेगेटिव फोर्स चल रही है आपके पीछे, फिर आप इतना बड़ा चुनाव जीतते हैं। चाहे सीटें 320 भाजपा को आती हैं, 330 भाजपा को आती हैं। बल्कि मैं भावेश से भी पूछना चाहूंगा कि वोट शेयर आप कितना दे रहे हैं, क्योंकि सैंतीस परसेंट वोट शेयर था भाजपा का,
शांतनु जी, अगर अगर मार्केटिंग की लैंग्वेज में अगर बात करें कि ब्रांड फटीग भी होता है कि भाई ठीक है आपने
देखिए
उसके भी बावजूद, उसके भी बावजूद, उसके भी बावजूद
बहुत, उसके भी बावजूद मतलब मोदी जी पिछले दस साल से लगातार हैं, उनके ही नाम, उनके ही इर्द गिर्द चुनाव आता है। कई लोग कहते हैं भाई ओवर एक्सपोजर हो रहा है, उनकी ज्यादा रैली हो रही है, ज्यादा रोड शो हो रहा है।
नहीं, इस बार तो आपने देखा उनकी 200 से ज्यादा रैली और रोड शो हैं।
हाँ।
ऐसा कौन सा पत्रकार नहीं है, आप में से दो लोगों को इंटरव्यू दिया, उन्होंने किसको इंटरव्यू नहीं दिया, मतलब हर जगह से पहुंच गए हैं वो, हर जगह से पहुंच गए हैं और उसके बीच में वो गेमर्स के साथ भी बैठ जाते हैं उसी चुनाव के बीच में। तो मेरे ख्याल से पब्लिक कनेक्ट है वो अतुलनीय है।
देवेंद्र, पांच पॉइंट्स, पांच पॉइंट्स अगर हम ये पूछें जो bjp को ये 401 के आंकड़े पर पहुंचाता है।
और सबसे पहली बात कि नरेंद्र मोदी का काम, उनका चेहरा। दूसरी चीज कि गृहमंत्री अमित शाह की रणनीति, वो किसी भी चुनाव के लिए बहुत पहले से तैयारी शुरू कर देते हैं। और इस चुनाव में अगर आप देखें तो 200 से ज़्यादा रैलियां उन्होंने की, एक दिन भी ब्रेक लिए बिना। और पूरे कैंपेन के दौरान सौरभ आप देखें कि जो लोग ये कहते हैं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी क्योंकि अलग अलग बयान दे रहे थे तो वो किसी बौखलाहट का नतीजा था। गृह मंत्री अमित शाह के आप स्पीचेज को उठा के देखें, पहले दिन से जिन इशूज की वो बात कर रहे थे आखिर तक उसी पे वो टिके रहे, क्योंकि बूथ से लगातार उनके पास रिपोर्ट आ रही थी। प्रधानमंत्री भी जो बोलते हैं वो गियर चेंज करने का bjp का एक तरीका होता है कि किस फेज में, किस पॉकेट में हमें किस चीज़ की जरूरत है, उसके हिसाब से हम उसका इस्तेमाल करते हैं। तो ये दो फैक्टर हो गए। तीसरी की जो बेनिफिशरी वर्क तैयार किया गया उनको सिर्फ तैयार करके छोड़ नहीं दिया गया, बल्कि पार्टी के भीतर कॉल सेंटर बना के, और सिर्फ पार्टी के भीतर नहीं, एक एक सांसद के ऊपर भी ये जिम्मेदारी थी कि आपकी कंस्टिट्यूएंसी में जितने लाभार्थी हैं उनको फ़ोन के मार्फत, चिट्ठी के मार्फत, अपने कार्यकर्ताओं के मार्फत बार बार याद दिलाना है कि जो चीज़ आपको मिली है ये आपके वोट के बदौलत नरेंद्र मोदी क्योंकि प्रधानमंत्री बने इसलिए दिया गया है। जैसे एक कंस्टिट्यूंसी में अमेठी की बात कर लें, वहाँ पे चार लाख लाभार्थी आवास वाले हैं, उन सबको रीच आउट किया गया है। तो ये जो कंप्लीट सिस्टम था उसको bjp ने तैयार किया है कि जो हमारा लाभार्थी वर्ग उन तक पहुंचे। और नरेशन के मामले में तो bjp का जवाब ही नहीं रहता।
मैं अमेठी रायबरेली तो खोल दीजिए जवाब भावेश। रायबरेली राहुल गांधी जीत रहे हैं?
बिल्कुल जीतने कोई बहुत बड़ी मुश्किल है नहीं उनके लिए, और उसके लिए शायद bjp खुद ही जिम्मेदार है। bjp को यदि दिनेश प्रताप सिंह को ही टिकट देना था तो दो महीने पहले दे दिए होते तो शायद अच्छा जो चुनाव लड़ते।
ठीक है, ठीक ठीक। अमेठी अमेठी।
अमेठी थोड़ा टफ जरूर है, लेकिन स्मृति ईरानी निकाल लिया, अच्छा से निकाल लिया,
जीत जाएँगी। अखिलेश यादव कन्नौज?
निकाल लें, कोई दिक्कत नहीं लग रहा अभी तक।
कोई दिक्कत उनको भी नहीं है।
हाँ,
डिम्पल यादव।
डिम्पल यादव।
जो
डिम्पल यादव।
डिम्पल,
मैनपुरी,
मैनपुरी, मैनपुरी निकाल लिए।
और गाजीपुर,
गाजीपुर सपा का
आजमगढ़
और आजमगढ़, आजमगढ़ निरहुआ,
हाँ? वो शुरू से दिख रहा था, वहाँ सपा जीत रही है, शुरू से दिख रहा था।
धर्मेंद्र यादव।
धर्मेंद्र यादव जीत रहे हैं वहाँ से। हाँ,
मतलब जो जो आप मान रहे थे सपा की अच्छी सीटें हैं वो सारी सीटें समाजवादी पार्टी
देखिए पूरे लगभग बीस बाईस ऐसी सीटें हैं, बीस बाईस ऐसी सीटें जिसमें आ, आ, उन्हीं में फाइट चल रही थी और उन्हीं में बहुत ज़्यादा हो हल्ला हो रहा था। क्योंकि शुरू में ओपिनियन पोल जितने भी आ रहे थे, शायद आ, हमारा भी था जिसमें 75 प्लस दिख रहा था, तो उनको ज़्यादा उम्मीद नहीं थी, लेकिन जब उन्हें दिखा कि हम इतने सीटों में दिख रहे हैं तो शायद उनके
यूपी में कांग्रेस को रायबरेली के अलावा कोई और सीट?
सहारनपुर,
सहारनपुर,
इमरान मसूद।
और कुछ हद तक संभव है कि बाराबंकी में शायद निकाल ले, टफ है लेकिन शायद
हाँ, बाराबंकी कांग्रेस पार्टी वाकई बहुत अच्छा लड़ी है बाराबंकी में, और नजदीकी मुकाबला रहेगा।
मतलब संभव है
आपके लिए इस एग्जिट पोल की अगर ये नतीजे चार तारीख को आते हैं, पांच हेडलाइन मुझे बताइए समिति।
देखिए, मुझे लगता है कि सबसे बड़ी बात तो प्रधानमंत्री मोदी का चेहरा, दूसरा बड़ी बात है उनकी गारंटी, तीसरा भारतीय जनता पार्टी का जो ऑर्गेनाइजेशन चुनाव लड़ने की जो स्टाइल है अमित शाह के नेतृत्व के अंदर, तीसरा वो है। और चौथा है कि प्रधानमंत्री मोदी ने कहा है कि मैं जब तीसरी बार लौटूंगा तो क्या करूंगा, उसको लेकर बताया कि पांचवी अर्थव्यवस्था बनाऊंगा, किस तरीके से कई बड़े मुझे रिफॉर्म करने, उसको लेकर उन्होंने जो बताया कि जनता को भरोसा दिया है कि भाई आप मुझे तीसरी बार दोगे तो देश को मैं पांचवी अर्थव्यवस्था बनाऊंगा। और उन्होंने बताया कि किस तरीके से मैं करोड़पति दीदी बनाने वाला हूँ, लखपति दीदी बनाऊंगा, ड्रोन को लेकर उन्होंने बताया किस तरह से बताया कि अभी वो नए मकान देना हो कि बड़े रिफॉर्म मुझे करना है जिससे देश दो हज़ार चौबीस के लिए विकसित भारत बने। मुझे लग रहा है राहुल गांधी के साथ सबसे बड़ी कमजोरी यही कि राहुल गांधी न प्रधानमंत्री मोदी का मुकाबला करने के लिए तैयार हुए, न संगठन के अंदर जिम्मेदारी ली। पार्टी के बड़े नेता छोड़ते गए, उसके लिए वो बात नहीं करते। नीतीश कुमार चले जाते, वो नीतीश कुमार को फोन पे बात नहीं करते। गठबंधन में पप्पू यादव अपनी पार्टी का कांग्रेस में विलय कर देते हैं और एक सीट मांगते हैं, उनकी इतनी ताकत नहीं हुई कि वो लालू प्रसाद यादव से पप्पू यादव के लिए सीट दिलवा सके। तो गठबंधन के अंदर राहुल गांधी की स्वीकारता नहीं है। कांग्रेस के अंदर मल्लिकार्जुन खड़गे पूरी पार्टी छोड़ दी कि जो करना मल्लिकार्जुन खड़गे करे।
लेकिन सर राहुल गांधी ने पहले जब जिम्मेदारी ले ली थी तब कौन सा नतीजे उनके फेवर में आ गए थे?
तो फिर राहुल गांधी को छोड़ देना चाहिए ना राजनीति। फिर राहुल गांधी क्यों
नहीं, गांधी परिवार के बिना कांग्रेस क्या होगी?
आप बोल दो कि भाई मल्लिकार्जुन पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष चुनाव
संजीव जी के मन में एक कमेंट आ गया बस अब जबान।
नहीं नहीं, मैं तो ये पूछना चाह रहा था भावेश से कि वहां पे क्या हो रहा है पूर्णिया की सीट पे, क्योंकि पप्पू यादव
यादव बात आ गई थी पूर्णिया।
नहीं, वहाँ पे जे, जेडीयू अच्छा कर रही है और जो पप्पू यादव को जो वोट जा रहा है वो आरजेडी के ही कोटे से जा रहा है, यादवों का वोट जा रहा है या मुस्लिमों का वोट जा रहा है, कुछ जरूर सवर्ण का वोट भी जा रहा है क्योंकि उनका वहाँ पे एक अच्छा कुछ खास रहा है। लेकिन चूंकि in block prime minister Modi के नाम पर रहा तो प्राइम मिनिस्टर मोदी को पीएम बनाने के लिए कोई पप्पू यादव को थोड़ी ना वोट करने जाएगा, इसलिए
अच्छा, जितिन प्रसाद जीत
ठीक है,
जो
रहे हैं क्या? जो वरुण
ले, लेकिन एक मिनट
nda का वोट था
गांधी की सीट पे
संजीव जी, ठीक है,
वो इंटैक्ट रहा।
जितिन प्रसाद जीत रहे हैं आराम से।
ए, एक संजीव जी से मेरा सवाल है, इतने आप
जितिन प्रसाद वरुण गांधी की सीट पे,
जितिन प्रसाद
हाँ जीत रहे हो, कोई दिक्कत नहीं है।
ठीक है संजीव जी,
मुझसे ये कोई नहीं पूछ रहा कि
पीलीभीत।
नहीं नहीं मैं मैं भी पांच वही मैं, मैं भी आपके
आप पांच बिंदु बताइए।
मेरे उनके पांच बिंदु सुनिए आप पहले।
पास उन्हीं उन्हीं सवालों से आ, लेकिन लेकिन मैं यहाँ पे थोड़ा ट्विस्ट कर देती हूँ कि कांग्रेस इंडिया गठबंधन जो है वो इस स्थिति में पहुंचा है, उसके पांच बिंदु क्या हैं?
हाँ बताइए।
जीत के तो हमने डिस्कस कर लिए।
नहीं, दोनों के दिए, चलिए आपके टेन पॉइंट।
दोनों, दोनों के पांच बिंदु सिमिलर है, एक से पांच बिंदु जो है मोदी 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 अमित शाह,
एक से पांच राहुल गांधी है।
ओके, चुनाव सारा मोदी का था,
दोनों तरफ चार। हाँ, फर्स्ट फोर मोदी, फिफ्थ अमित शाह।
लड़ाई एक लड़ाने वाले अमित शाह।
भाई कोई और कारण हो ही नहीं सकता अगर इस तरह के नंबर सही निकलते हैं तो।
सर एक, एक, सर एक पॉइंट सर,
बाकी तो फिर सब उसका इलेबरेशन है, उसमें
और राहुल गांधी को भी थोड़ा सा पॉइंट दे दें।
सर एक नहीं, मैं एक जोड़ देता हूँ सर, आपके इसमें जोड़ रहा हूँ एक पॉइंट में आप जेपी नड्डा जी को भी रखिए राष्ट्रीय अध्यक्ष को।
उसमें अलंकरण है बाकी सब तो। मैं चलिए आपका सम्मान करते
नहीं, वो सारा संगठन तो सारा करता है
जी
हुए।
और अब संगठन तो पूरा काम करता ही है, लेकिन अमित शाह के चुनाव लड़ने की जो क्षमता है और जो ऊर्जा वो लगाते हैं
हम्म।
बिल्कुल।
बियॉन्ड इमेजिनेशन, माने उस तरह के मेहनत अगर आप देखें कि रात में ढाई बजे तीन बजे प्रतिदिन वो जगह रहते हैं और छः बजे के बाद वो उसी हिसाब से एक्शन में आ जाते हैं। और जैसा कि पहले मैंने आपको बताया था कि एक सिंगल डे ऐसा नहीं रहा जब उन्होंने ब्रेक लिया हो।
और एक सवाल शांतनु आपने आपसे किया था, वोट शेयर आप कितना देख रहे हैं यहां bjp या nda का?
वोट शेयर कितना दे रहे हैं आप?
bjp का वोट शेयर बढ़ रहा है, उसके बहुत 41% है, लेकिन प्रोविजनल है वो, क्योंकि छः बजे तक वोटिंग होना था तो हम लोग उसका वेट कर रहे हैं। हमने अपनी टीम को बोला है आ, कि उसका अपडेट कर दिया, उनको भेज दे। हमने वैसे प्रोविजनल वोट भेज दिया था, तो 41% के आसपास bjp का अपना वोट शेयर है।
सैंतीस से बढ़ के इकतालीस परसेंट bjp वोट शेयर
चार
बिल्कुल, उसके
निकालेगी।
परसेंट
उसके लिए बहुत बड़ी वजह जो बड़े राज्यों हैं, जैसे तमिलनाडु में bjp का वोट शेयर बढ़ रहा है, बंगाल में वोट शेयर bjp का बढ़ रहा है, केरला में बढ़ रहा है, उसके बाद आप देखेंगे उड़ीसा में बढ़ रहा है, तेलंगाना में बढ़ रहा है। इन बड़े राज्यों में bjp का बढ़ रहा है। कुछ राज्यों में bjp का घट भी रहा है, जैसे राजस्थान हो गया आपका, उसके बाद हरियाणा हो गया आपका, महाराष्ट्र में भी कुछ डाउन हो रहा है।
महाराष्ट्र।
उत्तर प्रदेश में भी आप कुछ मान के चल सकते हैं bjp का वोट जो बड़े अंतर होता था उसमें कुछ कमी जरूर आई है।
सर, एक फैक्टर की हमने बात नहीं की,
सीटें भले bjp जीत ले, लेकिन जो उसके बड़े अंतर होते थे उसमें शायद थोड़ी कमी आई है।
एक फैक्टर,
तीसरा चुनाव लगातार, वो कह रहे हैं तीसरे चुनाव लगातार जीतने के बाद में वोट शेयर पांच परसेंट bjp का बढ़ाना, चार परसेंट bjp का वोट शेयर बढ़ा लेना, ये अपने आप में गजब बात है।
और सौरभ, Saurabh first past the poll system में 40% के ऊपर वोट पा जाना इतने कॉन्टेस्टेड इलेक्शन में वो बहुत बड़ा नंबर है।
एक फैक्टर शांतनु जी, मोदी की हम बात कर रहे हैं, योगी फैक्टर की कितनी चर्चा हुई? योगी का चेहरा उत्तर से लेकर दक्षिण तक, पूरब से लेकर पश्चिम तक, हर जगह प्रचार करता हुआ दिखाई दिया।
जी बिल्कुल, अगर नरेंद्र मोदी ने नरेंद्र मोदी ने 200 से ज़्यादा रैली और रोड शो करी है तो योगी आदित्यनाथ ने भी 200 से ज़्यादा, बल्कि उत्तर प्रदेश के सांसदों के पास गया तो उनको ये सबसे ज़्यादा एक गुमान था कि भाई योगी जी को बाहर इतना क्यों भेजा जा रहा है, वो हमारी सीट पर क्यों नहीं आ पा रहे, जबकि फिर भी वो अपनी सीट पर गए।
योगी फैक्टर।
और नरेंद्र मोदी तो बड़ी सभाएं करते हैं, योगी आदित्यनाथ ने छोटी सभाएं करी। बल्कि कल मैं काशी में किसी चैनल में डिबेट कर रहा था तो सपा का प्रवक्ता कह रहा अरे आप तो चुनाव हार रहे हैं, योगी जी को नुक्कड़ नुक्कड़ जाना पड़ रहा है। मैंने कहा नुक्कड़ नुक्कड़ जाना नहीं पड़ रहा है, वो अब आप काशी की सीट पर जाएं, गोरखपुर की सीट पर जाएं, देवरिया की सीट पर जाएं, आपको विधायक मिलेंगे, भाजपा के मंत्री मिलेंगे जो पदयात्रा कर रहे हैं 200 लोगों के साथ।
समाजवादी पार्टी तो पहले फेज के शुरू होने से पहले तक लखनऊ में ही बैठे रहते हैं, टिकट पे ही मंथन चंथन
और देखिए जोड़ी ऐसी है कि जब आप वोटर से बात करेंगे तो स्वतः नाम लेते हैं मोदी और योगी का।
इस इलेक्शन का सबसे इंटरेस्टिंग स्टेटमेंट्स में से एक मैं मानता हूं जो प्राइम मिनिस्टर मोदी ने हाल में कहा था कि मुझे गर्व है कि मेरे मुख्यमंत्री योगी हैं और मैं वाराणसी से सांसद हूं। उस एक स्टेटमेंट ने वो सारी चर्चाओं पे काफी हद तक विराम लगाई जो दिल्ली वर्सेस योगी की होती थी।
तो केजरीवाल जी अपनी कहानी अब कहाँ सुनाएंगे कि दो महीने के मुख्यमंत्री हैं
तो केजरीवाल, बट प्राइम मिनिस्टर ने केजरीवाल के उस कथन के कोई हफ्ता दस दिन बाद कहा था और अगले दिन जो अमित शाह जी ने खंडन किया था कि पिछहत्तर पर रिटायर नहीं होंगे, वो योगी पे चुप थे।
नहीं, योगी का क्या है ना कि
नहीं, नहीं, मतलब चूंकि आपने केजरीवाल की बात छेड़ी।
देखिए, देखिए मंचों से मंचों
कौन सी खबर पढ़नी है और कौन सी जो नई खबर छपी वो बतानी है,
अगर मंचों से मंचों से नरेंद्र मोदी ने किसी अपने मुख्यमंत्री की इतनी जोर से तारीफ करी तो वो योगी आदित्यनाथ है।
कभी नहीं,
चाहे वो एक टर्म दे दिया योगी प्लस योगी प्लस प्लस योगी उपयोगी।
मुझे लगता है हाँ,
इसका कारण कि
एक एक देवेंद्र देवेंद्र
इस पे मैं एकदम डिसएग्री करूंगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के किसी भी स्पीच पे उठा के देखिए, अपने bjp के छोटे से छोटे कार्यकर्ता का भी वो मनोबल ऐसा बढ़ाते हैं। मध्य प्रदेश में शिवराज सिंह चौहान कैंपेन के दौरान बाद में नाम लेना भले ही उन्होंने बंद किया क्योंकि उनको ये समझ में आ रहा था कि इलेक्शन में इसका फायदा नहीं है, लेकिन शुरू में लगातार उनकी भी तारीफ। खट्टर साहब को हटाना था, हटाने से एक दिन पहले आपने देखा कि कैसी तारीफ, तो वो इस काम को करते हैं। राष्ट्रीय अध्यक्ष के तौर पर जेपी नड्डा ने
आप कहना क्या चाह रहे हैं?
तो ऐसा नहीं है कि योगी आदित्यनाथ को लेकर कोई अलग रणनीति होगी, और वो अलग रणनीति सिर्फ गॉसिप की दुनिया में चलती है।
अच्छा, रजत जी को भी जो इंटरव्यू दिया था उन्होंने क्या बोला था कि पहले तो केवल मोदी से परेशान थे, अब इसमें एक नाम और जोड़ दिया गया है योगी।
तो स्वाभाविक सी बात है ना कि भाई आपका आप उस नेता को नर्चर कर रहे हैं। आप एक सिंपल बात सोचिए कि 2017 में जब योगी आदित्यनाथ को मुख्यमंत्री बनाया गया था, वो चेहरा थोड़ी थे, और उतनी सीटें तो bjp को अभी भी नहीं आई विधानसभा में वहां पे। तो ये bjp का सिस्टम है जो उस नेता को नर्चर करता है। हाँ, गॉसिप की दुनिया में जरूर ये चलने लगता है, जो bjp को और किसी तरीके से नहीं हटा सकते तो चलो मोदी वर्सेज योगी या अमित शाह वर्सेज योगी, इस तरह की चीजें करें। ग्राउंड पे दूर दूर तक उसका कोई लेना देना नहीं। और मैंने पहले भी एक बार इस बात को कहा था कि किसी दिन bjp के सिस्टम ने तय किया कि अगर योगी आदित्यनाथ को हटाना है तो 24 घंटा नहीं लगेगा।
सर मैं एक लाइन जोड़ देता हूँ सर, एक तारीफ को लेकर जोड़ देता हूँ।
ये तो केजरीवाल
गुजरात के अंदर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी गए थे तो प्रधानमंत्री मोदी ने विजय रूपाणी जब मुख्यमंत्री तारीफ में कहा था कि जो मैं गुजरात में काम करके गया हूँ उसको बहुत तेजी से आगे विजय रूपाणी बना रहे हैं, और मुझे लगता है कि मैं ऐसे बेहतर मुख्यमंत्री साबित होंगे। और एक साल बाद विजय रूपाणी का इस्तीफा हो गया था। तो ये जरूरी नहीं है कि अगर तारीफ कर रहे तो मतलब मुख्यमंत्री बना ही रहे।
लेकिन सौरभ, अगर
ये,
आप लोग आप लोग इस डिस्कशन को, डिस्कशन को एक खतरनाक मोड़ तक ले जा रहे हैं।
सस्पेंस क्रिएट हो गया। शांतनु कुछ कहना चाह रहे हैं।
जब हम जमीन पे जाते हैं उत्तर प्रदेश में तो आता है कि मुझे मोदी जोगी मंदिर दे दियो, मोदी जोगी गैस दे दियो। ऐसा आपको किसी और स्टेट में सुनने को नहीं मिलेगा कि आपको ऐसा किसी और एक कपलिंग सी है।
हाँ।
मोदी योगी एक शब्द माना जाता है, वो सिलेबल भी मिलता जुलता है, एक साथ निकलता है वोटर के मुंह से।
एक साथ निकलता है वोटर के
कहीं चले जाएं आप, शहर में चले जाएं,
उसकी दूसरी वजह बड़ी साफ साफ है ना, आपको यूपी डिलीवर करना है तो, और यूपी में आपको मालूम है कि योगी,
ऐसा किसी और स्टेट में नहीं मिलता जहां भाजपा
फास्टेस्ट अगर स्टेट की बात करें, उत्तर प्रदेश बहुत तेजी से ऊपर आया है।
यूपी में योगी बहुत बड़ा
नहीं, योगी आदित्यनाथ एसेट हैं bjp के लिए, इसमें कहाँ कोई संदेह होना चाहिए। अब कौन व्यक्ति अपने एसेट को खराब करता है?
ठीक बात।
योगी आदित्यनाथ को जितनी ताकत ये लोग दे रहा है।
ठीक बात। लेकिन यूपी आपके हिसाब से या bjp के हिसाब से मैं कहूं तो, अब क्योंकि उन्होंने कहा सत्तर मैक्सिमम bjp सत्तर जाएगी, अस्सी में सत्तर कौन कहेगा कि अच्छा नहीं, बहुत अच्छा है, लेकिन क्या bjp इससे ज्यादा एक्सपेक्ट करती थी कभी?
शुरू में ये टारगेट जरूर रखा गया था कि पचहत्तर छिहत्तर तक भी हम लेके जाएं, क्योंकि आइडियल सिचुएशन है bjp के लिहाज से। अभी के समय में देखें, नरेंद्र मोदी की लोकप्रियता, योगी आदित्यनाथ की लोकप्रियता, गठबंधन के मामले में आरएलडी आपके साथ, ओम प्रकाश राजभर आपके साथ, जो कि पिछले चुनाव में भी नहीं थे, बसपा सपा साथ नहीं है, वो भी उत्तर प्रदेश के लिहाज से bjp के लिहाज से बहुत जरूरी था कि ट्रायंगुलर फाइट हो। तो इन सारी परिस्थितियों में निश्चित तौर पे इससे आदर्श स्थिति bjp के लिए नहीं हो सकती उत्तर प्रदेश में। ये 2014 वाली स्थिति भी नहीं है, 2019 तो खैर बहुत मुश्किल स्थिति थी कि सपा बसपा गठबंधन जैसे ही साथ हो जाता है सौरभ, कम से कम 20 से 25 सीटें ऐसी हैं जहां पर मुस्लिम, यादव और दलित मिलके वो बुके पहुंच जाता है संतावन, अंठावन परसेंट, साठ परसेंट, तो वहां पर कहाँ फाइट में रहेंगे। लेकिन ये स्थिति ऐसी नहीं थी और इससे आदर्श स्थिति bjp के लिए नहीं हो सकती थी। सीट को लेकर ज़रूर जैसे ये बात कही जाती है, कई बार आपको बताया जाएगा कि हाँ ये कैंडिडेट खराब हुआ। मैंने तो जितने साल bjp कवर किया है और किसी भी पार्टी को आप कवर कर रहे हैं, ऐसा होता ही नहीं है कि हर बार सारे कैंडिडेट आपके आदर्श कैंडिडेट हों।
हम्म।
कुछ कैंडिडेट खराब होते ही हैं और उन खराबी की वजह ऐसा नहीं होता है कि bjp लीडरशिप को पता नहीं होता है, लेकिन वो कई बार मजबूरी में आपको देना होता है।
bjp अब bjp अपने एलाइज को bjp जिम्मेदारी मान करके ढो करके लेकर के चलिए, एलाइज का और साथ मिलता तो ये नंबर बेहतर होता।
कई बार मेरे ख्याल से
बिल्कुल, इसमें कोई दो राय नहीं कि एलाइज भी अगर उसी रूप में मजबूत रहते तो ये नंबर्स और बेहतर हो सकता था। bjp ने अपनी तरफ से पूरी ताकत दी एलाइज को, और जब मैं पूरी ताकत की बात बता रहा हूं तो चुनाव में जिस प्रकार के संसाधन लगते हैं उन संसाधनों में भी एलाइज की सीट को लेके कोई भेदभाव नहीं किया गया, उनके साथ भी वैसे ही लगाया गया, अपने कार्यकर्ताओं को वैसे ही लगाया गया। समस्या ये हो जाती है कि एलाइज की जो पॉलिसी, जैसे आंध्र प्रदेश में वहाँ पर एलाइज आपके लिए एसेट इस लिहाज से रहा कि वहाँ पर bjp ने बहुत आसानी से स्वीकारा कि इस बिग ब्रदर, और तुरंत ही पहले दिन ही वहाँ पे एक कोऑर्डिनेशन कमेटी बना दी गई थी और वो कोऑर्डिनेशन कमेटी प्रदेश के स्तर से लेकर बूथ के स्तर तक थी। यानी कि जो भी मुद्दा जो कुछ भी करना है एक बार तय किया गया और तुरंत उसको बूथ लेवल तक स्कैटर कर दिया जाता था कि आज हमें ये बोलना है, ये नहीं बोलना है, इस मुद्दे को उठाना है। कई जगह एलाइज को लेके ये परेशानी रही, वहाँ पे उतना स्मूथ नहीं था। चाहे महाराष्ट्र की आप बात कर लें, बिहार की बात कर लें, वहाँ पे वो स्मूथनेस था नहीं जितना बाकी जगहों पे हुआ। उसके चलते एलाइज कई जगह bjp पर बोझ भी बने।
बंग, ये बंगाल में bjp का 26 से 28 सीटों तक पहुंचना जो सर्वे दावा कर रहा है, ममता बनर्जी के लिए क्या इसमें छिपा हुआ है आप संदेश?
अगले विधानसभा चुनाव के लिए उनके ऊपर बहुत बड़ा खतरा है, क्योंकि जिस प्रकार से, जैसे कि पहले मैंने आपको बताया था कि एक तो उनकी लोकप्रियता है ममता बनर्जी की, उनका अपीजमेंट Politics जो करती हैं वो, और तीसरी चीज़ की जिस प्रकार का प्रकार का डोमिनेंस वो दिखाती थी वायलेंस करा के, वो उनके लिए एसेट था। अब उस पर पूरी तरह से लगाम लग रहा है। उसमें एक बड़ी वजह है कि bjp ने अपने प्रदेश के संगठन को, जैसे अधिकारी बंधु को जितना फ्री हिट दिया गया है, अब सोचिए कि दूसरे दल से आए हुए व्यक्ति को bjp ने सालों साल से जो अपने नेता हैं उनको किनारे किया और उनकी कीमत पे एक तरह से अधिकारी बंधु को उतना फ्री हैंड दिया गया है, उसका बड़ा फायदा मिलता नजर आ रहा है। और ममता बनर्जी के लिए अगले विधानसभा चुनाव में बहुत बड़ा खतरा रहेगा, क्योंकि प्रदेश में bjp का ऐसा नेता है जो आपसे हेड ऑन करने को तैयार है, इसका फायदा वर्कर्स तक पहुंचता है।
तो इस एग्जिट पोल के जो बड़ी हेडलाइंस हैं लगातार आप IndiaTV पर देखते रहिएगा। 401 सीट तक, यानी नरेंद्र मोदी का जो नारा था उसको हकीकत में तब्दील होने तक bjp इसको ले जा सकती है, nda 400 पार हकीकत में जा सकता है, हमारा प्रेडिक्शन है। नरेंद्र मोदी तीसरी बार एब्सोल्यूट मेजोरिटी के साथ सरकार बना सकते हैं, ये एग्जिट पोल आपको बता रहा है। अब मैं आपको एक चीज और बता दूं, इंडियन टेलीविजन के सबसे बड़े होस्ट, सबसे बड़े एंकर रजत जी के साथ 4 जून को सुबह 6 बजे से काउंटिंग डे पर आप देखिए हमारी सबसे बड़ी कवरेज। रजत जी के साथ देखिए 2024 चुनाव के नतीजों पर सबसे बड़ा शो सुबह 6 बजे से 4 जून को। तो हिंदुस्तान में।